समीकरण का परिचय, मिथ्या धारणाएं। आज हम देखेंगे समीकरण से संबंधित मिथ्या धारणाएं। कुछ उदाहरणों से हमने समीकरणों के बारे में जाना। आइए अब इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं के बारे में जानें। मिथ्या धारणा एक, दिए गए विकल्पों में समीकरण पहचानिए। ए के जमा तीन बराबर सत्रह, बी के घटा दो छोटा है तीन से, सी के घटा दो बड़ा है तीन से, डी पांच के जमा तीन। एक समीकरण दो व्यंजकों के संबंध को दर्शाता है, जिसमें समता का चिन्ह यानी साइन ऑफ इक्वालिटी यह बताता है कि एल एच एस और आर एच एस दोनों का मान बराबर है। लेकिन कई बार बच्चों में यह गलत समझ बन जाती है कि बाएं पक्ष और दाएं पक्ष के बीच में ज्यादा का या कम का चिन्ह होने पर भी वह एक समीकरण कहलाता है, जिसकी वजह से बच्चे विकल्प बी व सी उत्तर देते हैं। यहाँ विकल्प बी दर्शाता है कि बाएं पक्ष का मान दाएं पक्ष से कम है, जबकि विकल्प सी दर्शाता है कि बाएं पक्ष का मान दाएं पक्ष से अधिक है। इसी प्रकार कई बार बच्चे समता के चिन्ह की अनुपस्थिति पर ध्यान नहीं देते और व्यंजक को समीकरण मान लेते हैं, जिसकी वजह से वे विकल्प डी उत्तर देते हैं, जबकि सही समझ से विकल्प ए जवाब दिया जाना चाहिए, क्योंकि इसमें दोनों पक्षों के बीच में समता का चिन्ह है, जो एक समीकरण को दर्शाने के लिए आवश्यक है। मिथ्या धारणा दो। आइए अब एक और मिथ्या धारणा को समझते हैं। अक्सर बच्चे यह मान लेते हैं कि समीकरण में दायां पक्ष संख्या ही होती है, परंतु यह आवश्यक नहीं है। समीकरण में बाएं या दाएं किसी भी पक्ष में संख्या हो सकती है। आइए इसे एक उदाहरण की मदद से समझते हैं। ए जमा तीन बराबर ग्यारह। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि बच्चे चर को केवल बाईं तरफ ही लिखते हैं और समझते हैं कि चर को दाईं तरफ लिखना गलत होता है, परंतु यह सही समझ नहीं है। सही समझ यह है कि हम चर वाले व्यंजक को किसी भी तरफ लिख सकते हैं। उदाहरण के लिए पंद्रह बराबर पी जमा तीन।
जैसा कि हम देख सकते हैं कि यहाँ LHS और RHS दोनों के बीच में समता का चिन्ह है, अर्थात दोनों समान हैं। यदि हम दोनों पक्षों के स्थान आपस में बदल भी दें तो भी LHS और RHS का मान बराबर रहेगा। अतः समीकरण 15 बराबर p जमा तीन और p जमा तीन बराबर 15 दोनों का समान अर्थ है। मिथ्या धारणा तीन। आइए अब एक और मिथ्या धारणा को समझते हैं। अक्सर बच्चे यह सोचते हैं कि समीकरण में RHS ही हमेशा उत्तर होता है, परंतु यह एक गलत अवधारणा है। एक समीकरण हमें हमेशा ही उत्तर नहीं बताता, बल्कि दोनों पक्षों के आपस में संबंध को दर्शाता है, जो कि बराबर है। जैसे इस समीकरण को देखिए, x जमा पाँच बराबर ग्यारह। बच्चे सोचते हैं कि यहाँ x का मान ग्यारह है, लेकिन यह गलत समझ है। सही समझ यह है कि इस समीकरण में x जमा पाँच का मान ग्यारह के बराबर है, जो हल करने पर x का मान देगा। आज हमने देखी समीकरण से संबंधित मिथ्या धारणाएं। आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपकी समीकरण से संबंधित कई मिथ्या धारणाएं दूर हुई होंगी और समीकरणों की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।